नमस्कार दोस्तों दोस्तों 30 दिसंबर 2021 है और इसी बीच एक न्यूज़ सर्कुलेट हो रहा है दोस्तों सारे सोशल मीडिया में, उसके साथ साथ जितने भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है मतलब जो फ्रीलांसिंग बोल सकते हो, फ्रीलांसिंग जो साइट है, जो इंडिपेंडेंट मीडिया बोलते हैं, तो उसमें सर्कुलेट हो रहा है दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी आज हमने वीडियो बनाए क्योंकि आज कोई भी टॉपिक नहीं थे, लेकिन हमने सोचा मेरा जो व्यूअर्स है, मेरा जो सब्सक्राइबर है, उन लोगों को ये चीज हम लोग पहुंचा देंगे। क्या न्यूज है दोस्तों, आइए डिस्कस करते। लेकिन डिस्कस करने से पहले अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो प्लीज जाके चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और बेल आइकन को इनेबल करके रखिए, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हम कोई भी वीडियो मेरा चैनल में अपलोड करते हो तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। दोस्तों मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। जस्ट जाके सिंपल सर्च कीजिए Knowledge IQ TV, उसके बाद मुझे फॉलो कर लीजिए। दोस्तों Bank Pension Updation के बारे में आज एक न्यूज सर्कुलेट हो रहा था, आज नहीं कपिल ऑफ डेज से, मतलब थ्री टू फोर डेज से न्यूज सर्कुलेट हो रहा था। Bank Pension Updation का रिपोर्ट सबमिशन कर दिया है आईबीएन का सब कमिटी ने। दोस्तों ऐसा न्यूज सर्कुलेट हो रहा था और बहुत सारे जो बैंक पेंशनर है और बैंक रिटायरी से ये जो बात है इसको 100% मा-, मान लिया था। तो दोस्तों मैं बताना चाहती हूँ Bank Pension Updation का रिपोर्ट सबमिशन के बारे में जो भी फेक न्यूज चल रहा है अभी मार्केट में, उसका कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं है। अभी तक आईबीए ने, आईबीए का सब कमिटी ने कोई भी न्यूज सबमिट नहीं किया है डीएफएस और एफएम का दफ्तर में। जो न्यूज सर्कुलेट हो रहा है दोस्तों, कौन वो न्यूज सर्कुलेट कर रहा है, लेकिन टोटली फेक न्यूज है। Bank Pension Updation के बारे में और एक बार मैं बताना चाहती हूँ, आईबीए ने कोई भी, आईबीए का जो सब कमिटी है और सब कमिटी का जो MD and CEO Central Bank of India का मिस्टर राव जी है, अभी तक, अभी तक कोई भी ऐसा न्यूज नहीं आया है जो आईबीए डीएफएस का दफ्तर में भेजा है, आई, आईबीए ने एफएम का दफ्तर में भेजा है। तो टोटल ए फेक न्यूज है, फेक न्यूज, फेक न्यूज मैं तीन बार बता चुकी हूं दोस्तों। तो दोस्तों इसके बीच में कोई भी इंपॉर्टेंस न्यूज नहीं है अभी तक। मतलब हमने एक वीडियो में बताया आपको 17 जनवरी को जो सुप्रीम कोर्ट है वो लोग अपना राय पेश करेगा, तो 17 जनवरी हमारे लिए इंपॉर्टेंट डेट है। लेकिन अभी जो सोशल मीडिया में और प्रिंट मीडिया में Bank Pension Updation के बारे में जो न्यूज आ रही है दोस्तों, अभी तक कोई भी ऑथेंटिकेट न्यूज नहीं है। मैं और एक चीज भी चीज भी बताना चाहती हूँ, अगस्त ट्वेंटी फिफ्थ टू में जो फैमिली पेंशन अपडेट हुआ था, उस फैमिली पेंशन में खुद हम हमारे ऑनरेबल एफएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसके बाद मीटिंग किया, उसके बाद बोला हमारे thirty percent family pension approved होंगे और जो वर्किंग एम्प्लॉय है उसका एनपीएस का कंट्रीब्यूशन 14 परसेंट होगा। मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, वो बात 100 परसेंट सही है। अगर वर्कमैन यूनियन बताएँगे तो भी वो 100 परसेंट सही है, डीएफएस का दफ्तर बताएँगे तो भी 100 परसेंट सही है। लेकिन आप इस तरीके से जितने भी सोशल मीडिया है और जितने भी आ, मतलब क्या बोल, बोलते जितने भी वेबसाइट है इसमें दाबी दाबी किया जा रहा है, सबमिट हो गया है, लेकिन फेक न्यूज है दोस्तों, इसके ऊपर आप लोग ध्यान मत दीजिए, ठीक है। तो यही था दोस्तों आज का टॉपिक। टॉपिक अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज मास्क पहन के बाहर जाइए। Thank you so much.